इंडिया आप तक समाचार, कड़वा, लेकिन सच जलगाव चे नवी ओलक वस्त्र नगरी गटस थापने पासून नवीन वास्तूत सुरेश कलेक्शन्स अंड क्रियेशन आइशे फुटी कांगलदा रिंग रोड जलगाव शहर में घूम रहे आवारा कुट्टो के लिए जलगाव की आम आदमी पार्टी अब अधिकारियों के पीछे पड़ गई है दरसल इन दिनों जलगाव शहर में आवारा कुट्टो की संख्या दिन बदिन लगातार बढ़ती जा रही है जिसके लिए किसी भी तरह का उपाएन नहीं किया गया है और ना ही अभी किया जा रहा है गली महलों में घूमते हुए आवारा कुट्टे किसी पर भी हमला कर देते हैं कोई भी घायल हो जाता है कई बार तो बड़ी दुरगटनाई भी हो चुकी है कुट्टो की वजह से और अब कुट्टो के लिए आम आद्मी पार्टी के कारेकरताओं को अधिकारियों के पीछे गूमना पड़ रहा है कुट्टो की संख्या इतनी क्यों बढ़ी है इसका एकमात्र कारण यह है कि कुट्टो का निर्भीजी करन नहीं किया गया और जिस वजह से कुट्टो की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है हलाकि जानकारे के मुताबिक कुट्टो के निर्भीजी करन के लिए बड़ी रकम महानगरपालिका की ओर से कागजो पर खर्च की गई है अब पता करना यह जरूरी होगा कि शहर में घूम रहे आवारा कुट्टो के निर्भीजी करन के लिए महानगरपालिका की ओर से कितिनी रकम खर्च की गई है और क्या उपाय किये गए हैं फिलहाल तो आम आदमी पार्टी के जिलाद्यक्ष के नित्रत्य और मारगदर्शन में आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने महानगर पालेका के अधिकारियों को एक निवेदन सौपा है जिसमें आवारा कुत्तों से जलगाओं के लोगों को बचाने के लिए उचित उपाय करने की मांग की गई है इस दोलान वहाँ पर आमादमी पार्टी के कारेकरता अमरता नेतकर, रईस कुरेशी, लुक्मान लोखंडवाला, ललित चौहान समेत अन्य कारेकरताओं की मौजूद की रही थी जलगाओं से जकी अहमत के साथ आनंद शर्मा की रिपोर्ट, इंडिया आप तक निर्च के लिए पूर को दीजिये थोड़ा तड़का